खरीदारी था tata motors में था नाइन सेवेंटी फाइव का सौ शेयर है, हंड्रेड शेयर है।
जी
और टाटा पावर में भी है फोर सेवेंटी टू का सौ शेयर है दोनों में। और एक है,
ये लेते हैं यहाँ पर टाटा पावर का आपका फोर सेवेंटी टू से है ना शायद,
हाँ हाँ हाँ।
ठीक है। धोनी जी आपके पास ही आना चाहूंगा इस सवाल के लिए। दोनों ही टाटा पावर पर इनके सवाल है। tata motors पे जहां से इनकी खरीदारी है वहां से पंद्रह परसेंट गिर चुका है। टाटा पावर भी देखे तो वो भी कुछ बारह परसेंट गिरता हुआ नजर आया है, लेकिन गिर के ये तीन सेशन से टाटा पावर दो सौ डी एम ए पे थोड़ा अटक चुका है। तो यहाँ पे अटकने के बाद क्या थोड़ा सा रिवर्सल एक्सपेक्ट किया जा सकता है? साथ ही साथ दोनों में स्टॉप लॉस भी बता दीजिए, क्योंकि यहाँ पे इन्हें लॉस होता हुआ नजर आ रहा है।
जी बिल्कुल, यहाँ पे सबसे पहले अगर हम टाटा पावर अ, tata motors की बात कर लेते हैं। tata motors का चार्टिकल स्ट्रक्चर जो है वो यहाँ पे शॉर्ट टर्म और इनफैक्ट अगर आप वीकली, वीकली स्ट्रक्चर को भी पुल करें तो दोनों ही तरफ पे वीक हो चुका है। अ, इसका जो next support level Tata Motors का बनता है वो है सेवन एटी की लेवल्स के पास। अब वहां तक कि इसके अंदर जो गिरावट देखने को मिल रही है वो फर्दर कंटिन्यू, अ, होती हुई इनको देखने को मिल सकती है। तो मेरी अ, यहाँ पे इनको लॉस हो रहा है, बट उस हिसाब से जिस हिसाब से इसके अंदर फॉल देखने को मिल रही है तो एग्जिट की सलाह रहेगी, क्योंकि नुकसान अभी यहाँ पे और बढ़ सकता है। अ, और जहां तक टाटा पावर की बात है तो टाटा पावर डेफिनेटली अगर आप यहाँ पे वीकली स्ट्रक्चर्स इसके देख रहे हैं तो स्ट्रक्चर में कोई भी एक बदलाव नहीं आया है। जो, अ, यहाँ पे नीचे की तरफ डिमांड जोन बन रहा है वो चार सौ की लेवल के पास है, तो चार सौ की लेवल के पास, अ, एक स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस, अ, लगाकर टाटा पावर में होल्ड की सलाह रहेगी, जबकि tata motors में एग्जिट कर लेना चाहिए।
तो ये राय tata motors और टाटा पावर पर स्टॉक पे पिछले कुछ दिनों में गिरावट दिखी है। इस बीच।